Jade plant जिसका ट्रेंड काफ़ी बढ़ता जा रहा है और इसकी चमकदार मोटी लीव्स को लोगों द्वारा काफ़ी पसंद किया जाता है और इस प्लांट को काफ़ी शुभ भी माना जाता है घर में लगाना, इसलिए इसकी मांग और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। और साथ ही में jade plant की केयर बहुत ही ज़्यादा आसान होती है। कुछ लोगों को jade plant रिलेटेड काफ़ी इशू आते हैं और उनके jade plant अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको jade plant की केयर कैसे करनी है और आपको अपने jade plant में क्या डालना है कि वो दोगुना तेज़ी से बढ़ेगा। और जो सबसे ज़्यादा इसके साथ इशू देखा जाता है कि इसकी जो प्लांट है उसकी लीव्स का येलो होके गिरना। तो मैं आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करूँगी कि इसका जो प्लांट है उसकी लीव्स पीली होकर के क्यों गिरती हैं। ये है मेरे पास कुछ jade plant और मेरे पास कुछ jade plant और भी हैं जो कि नीचे रखे हैं। तो कुछ मैंने निकाल के यहाँ पे बाहर रख लिए हैं और देखिए ये है इसका मदर प्लांट जो कि लगभग दो साल पुराना है और देख सकते हैं दो साल में इसने कितनी ज़्यादा ग्रोथ करी है। और जब मैं इस प्लांट को लेके आई थी तो ये लगभग सिर्फ पाँच छः इंच का था और इस टाइम आप इसकी ग्रोथ देखिए कितनी ज़्यादा है। तो चलिए बात कर लेते हैं केयर की। बहुत सारे लोगों से मैं सुनती हूँ कि उनके jade plant की कंडीशन अच्छी नहीं है, jade plant में क्या डालें। तो बहुत सारी वीडियो में ये भी देखती हूँ कि jade plant में ये डालें, ऐसे करें, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बट मेरा मानना है कि मेरे पास जितने सारे प्लांट्स हैं उन सभी में अगर मैं किसी की सबसे कम केयर करती हूँ तो वो है jade plant. मैं इसकी बिल्कुल भी केयर नहीं करती हूँ और ग्रोथ आपके सामने है, देख सकते हैं आप कितनी अच्छे से ग्रो कर रहा है। और क्यों ग्रो कर रहा है चलिए वो जानते हैं। किसी भी प्लांट की अगर आप शुरू से ही उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं, जैसे कि उसको आप प्रॉपर सनलाइट दे रहे हैं और अच्छे से वाटरिंग कर रहे हैं, और जब इसका ग्रोइंग टाइम हो यानी कि जब इसमें ग्रोथ हो रही हो, जैसे कि ये समर ग्रोइंग प्लांट है तो समर में आपको इसको एक दो बार अच्छे से फर्टिलाइज भी करना चाहिए। अगर आप इसकी ये जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है किसी प्लांट की शुरू से ही लेकर के चल रहे हैं तो आपको बाद में एक्स्ट्रा केयर करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो मैं प्लांट्स पे सिर्फ यही ध्यान देती हूँ कि उनको जो भी बेसिक नीड होता है वो सब स्टार्टिंग से ही लेके चलती हूँ। तो मुझे कभी भी प्लांट पर अपने एक्स्ट्रा केयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे कि आपने देखा होगा मैं किसी वीडियो में ये नहीं दिखाती कि आप ये वाला फर्टिलाइज़र डालें तो इतनी ज़्यादा फूल आएंगे और ऐसी केयर करें तो इतनी ज़्यादा ग्रोथ होगी, क्योंकि मैं अपने सभी प्लांट को जो भी बेसिक रिक्वायरमेंट होता है उनको वो सभी देती हूँ। तो मेरे सभी प्लांट में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती है, जैसे कि आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है इस मैक्सिकन पिटूनिया में भी बिना केयर के। देखिए ये नाग चंपा है और इसमें भी आप ब्लूमिंग देख सकते हैं। तो ऐसा कोई सा प्लांट नहीं है मेरे पास जिसमें ब्लूमिंग ना हो रही हो। और अगर मैं फर्टिलाइज़र की बात करूँ तो मैं सिर्फ इनमें डेढ़ दो महीने में ही लिक्विड फर्टिलाइज़र एक बार डालती हूँ। और सभी में आप देख सकते हैं कि ब्लूमिंग किस तरीके से हो रही है। बुगनवेलिया में भी दोबारा से ब्लूमिंग चालू हो रही है। तो इसलिए किसी भी प्लांट के अच्छे से ग्रोथ करने के लिए आपको उसके बेसिक रिक्वायरमेंट को शुरू से ही लेके चलना है। तो यहाँ पे हम जानते हैं कि jade plant को कैसे हमें केयर करना है स्टार्टिंग से ही।
इसको दो से तीन घंटे की मिनिमम सनलाइट ज़रूर चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपका jade plant अच्छे से ग्रोथ करे और जो लीव्स हो वो बिल्कुल हेल्थी हो और पास पास आए और शाइनी लीव्स हो, तो आप दो से तीन घंटे की सनलाइट दें। और जैसे कि ये सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है तो इसको ज़्यादा पानी का रिक्वायरमेंट नहीं होता है और आप इसको वीकली दो या तीन बार पानी दे सकते हैं, यानी कि दो तीन दिन में आप इसको एक बार पानी दें। तो इस तरीके से आप वीक में इसमें दो से तीन बार पानी डाल सकते हैं। और fertilizer की अगर बात करें तो समर जैसे कि इसका ग्रोइंग टाइम है तो फरवरी से लेकर के अक्टूबर नवंबर तक इसमें ग्रोथ होती रहती है। तो इसके बीच आप इसमें दो बार सॉलिड fertilizer डाल सकते हैं। उसके अंदर आप vermicompost और गोबर की सड़ी हुई खाद डाल सकते हैं, दो से तीन मिट्टी पॉट के हिसाब से डालेंगे। इन चीज़ों का आपको मेनली ध्यान देना है और आप इन तीन चीज़ का सिर्फ ध्यान देंगे तो आपके प्लांट पे कभी भी कोई इश्यू नहीं आएगा। अब हम जानेंगे कि प्लांट की लीव्स पीली होकर के क्यों गिरती हैं। अगर आपके प्लांट की लीव्स एक दो पीली होकर के गिरती हैं तो वो नॉर्मल है, बट बहुत ज़्यादा लीव्स पीली होकर के गिरनी है तो उसके काफ़ी सारे रीजन्स हो सकते हैं, जिसमें फर्स्ट रीज़न होता है ओवर वाटरिंग। अगर आप अपने प्लांट में ज़्यादा पानी डाल रहे हैं या किसी भी रीज़न से आपके प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी मिलता है तो ऐसे में आपके प्लांट की लीव्स सारी पीली होकर के गिरने लगती हैं। तो आप ध्यान रखें कि उसमें जो ड्रेनेज होल हो वो काफ़ी अच्छे से होने चाहिए एंड साथ ही में आप जो सॉइल मिक्सचर लें उसमें सैंड का अमाउंट काफ़ी अच्छा लें, यानी कि लगभग 30 से 40 परसेंट इसमें सैंड की मात्रा डालें जो भी सॉइल मिक्सचर आप बनाएं, ताकि पानी रुकना नहीं चाहिए। एंड सेकंड रीज़न होता है प्लांट की लीव्स का येलो होना, प्रॉपर सनलाइट ना मिल पाना। अगर आप अपने प्लांट को अच्छी सनलाइट नहीं देते हैं, यानी कि इसको मिनिमम कम से कम दो से तीन घंटे की सनलाइट ज़रूर चाहिए होती है अच्छे से ग्रोथ करने के लिए। अगर आप इससे कम सनलाइट अपने प्लांट को दे रहे हैं तो इसकी लीव्स पीली हो जाती हैं और होकर के गिरने लगती हैं। एंड थर्ड रीज़न है कि आपके प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी मिल रहा है या किसी भी कंडीशन से आपके प्लांट की रूट्स का गल जाना। जब रूट्स गल जाती हैं तो ऐसे में जो मिट्टी से जो भी खनिज लवण वगैरह होते हैं वो रूट्स यानी कि जड़ें अवशोषित नहीं कर पाती। ऐसे में प्लांट को उनकी जो नीड्स होती हैं वो पूरी नहीं हो पाती, तो प्लांट की जो लीव्स हैं वो पीली होकर के गिरने लगती हैं। और फोर्थ रीज़न जिसकी वजह से jade plant की लीव्स पीली होकर के गिरने लगती हैं, उसका रीज़न ये है कि इस पर आप देखेंगे कि कभी-कभी आपको नज़र आता होगा इसकी जो लीव्स हैं उस पर वाइट और पाउडर फॉर्म में फंगस लग जाता है, तो उसके कारण भी इसकी लीव्स पीली होकर के गिरने लगती हैं या कभी इंसेक्ट का अटैक हो जाता है तो उसकी वजह से भी। तो ये कुछ रीजन्स है जिसकी वजह से प्लांट की लीव्स पीली होकर के नीचे गिरने। चलिए अब बात कर लेते हैं jade plant के पॉट के साइज़ की। इसके बड़े-बड़े प्लांट भी छोटे-छोटे पॉट में आसानी से चल जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये पाँच इंच का पॉट है एंड प्लांट के साइज़ की अगर बात करें तो वो बारह इंच से भी ऊपर है और देख सकते हैं आप प्लांट कितना ज़्यादा हेल्थी है। तो इस तरीके से इसके काफ़ी बड़े-बड़े प्लांट बहुत छोटे पॉट में इजीली चल जाते हैं और काफ़ी लंबे टाइम तक चल जाते हैं। जैसे कि jade plant हमारा सकुलेंट प्लांट है। सकुलेंट प्लांट वो होते हैं जिनके लीव्स में और स्टेम में वाटर स्टोर होता है और जिनको पानी का रिक्वायरमेंट कम होता है। तो इस तरीके से आप जेड के बड़े-बड़े प्लांट भी छोटे-छोटे पॉट में आसानी से लगा सकते हैं।
इवन आप इनको बॉटल वगैरह में भी लगा के काफ़ी लंबे टाइम तक रख सकते हैं। और देखिए, जितने मेरे पास टूटे फूटे पॉट हैं, जो भी टूट फूट जाते हैं, उनमें देखिए मैं jade plant ही लगा देती हूँ और ये इस तरीके से काफ़ी लंबे टाइम तक ग्रो होते रहते हैं। अगर हम jade plant की cutting की बात करें तो इसकी छोटी से छोटी cutting एक दो इंच की वो भी लग जाती है और इसकी बड़ी से बड़ी cutting भी लग जाती है। जैसे कि देखिए, ये एक इस टाइम पॉट को निकालते टाइम टूट गई है तो इसकी बड़ी cutting भी आप लगा सकते हैं इजीली। इसकी आप बड़ी से बड़ी cutting भी और इस तरीके से छोटी से छोटी cutting भी लगा सकते हैं इजीली। देखिए, ये कुछ दिन पहले मैंने cutting लगाई है, पता नहीं अभी इनमें रूट्स बनी है कि नहीं बनी है, क्योंकि इसकी जो cutting है उसमें रूट्स बनने में कम से कम आठ से दस दिन का टाइम लग जाता है और अभी मुझे लगाया इनको छः सात दिन ही हुआ है। चलिए देखते हैं। तो रूट बन गई है और थोड़ी सी रूट बनी है, देखिए ये रूट आपको नज़र आ रही है। तो इस तरीके से आप इसकी छोटी से छोटी cutting लगा सकते हैं। इवन इसको लीव्स भी प्रोपोगेट करना बहुत आसान है। तो इस तरीके से आप jade plant की cutting लगा के काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं। बट cutting लगाने के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी सॉइल मिक्सचर बनाएं उसमें सैंड का अमाउंट थोड़ा सा ज़्यादा लें और cutting लगाने के बाद आप इसको सनलाइट में रखें और बार बार cutting में पानी ना डालें तो आपकी cutting बहुत ईजिली लग जाएगी और आठ से दस दिन में आपको उसमें रूट्स नज़र आ जाएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं कि इसमें अच्छी ग्रोथ के लिए आपको क्या डालना चाहिए। जैसे कि ये एक लीफी प्लांट है और जितने भी हमारे लीफी प्लांट होते हैं और प्लांट की लीव्स को ग्रीन रखने के लिए हमें जो फर्टिलाइज़र चाहिए होता है उसमें नाइट्रोजन की मात्रा होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप vermicompost और गोबर की सड़ी हुई खाद दोनों में से कोई सा भी फर्टिलाइज़र ले सकते हैं, क्योंकि दोनों में ही नाइट्रोजन की काफ़ी अच्छी अमाउंट पाई जाती है। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ ये vermicompost. और अगर मैं बात करूँ कि मैं अपने प्लांट में कौन से फर्टिलाइज़र देती हूँ, तो मेरे पास जितने भी प्लांट हैं jade plant को छोड़कर भी, तो मैं उनमें सिर्फ दो ही फर्टिलाइज़र डालती हूँ, चाहे वो vermicompost है या फिर गोबर की खाद। तो इन्हीं दोनों के ही मैं फर्टिलाइज़र सभी प्लांट में डालती हूँ। और कंडीशन आपके सामने है, आप देख सकते हैं कि सभी प्लांट की कंडीशन बहुत अच्छी है और सभी में ब्लूमिंग भी बहुत अच्छी होती है। और मैं कभी अपने प्लांट की एक्स्ट्रा केयर नहीं करती, यानी कि मैं केमिकल फर्टिलाइज़र कभी भी अपने प्लांट्स में नहीं डालती हूँ। तो यहाँ पे मैं vermicompost डालती हूँ हमेशा, और vermicompost मैं पूरे साल में सिर्फ दो ही बार इसमें डालती हूँ और उसके सिवा मैं इसमें डेढ़ से दो महीने तक एक बार लिक्विड फर्टिलाइज़र डालती रहती हूँ। तो आपको अपने प्लांट की जब सॉइल सूख जाए उसकी गुड़ाई कर लेनी है। जैसे कि अभी मेरे प्लांट की सॉइल आपको गीली नज़र आ रही होगी, मैंने अभी इसमें पानी डाला है। तो जब आपके प्लांट की सॉइल सूखी हुई हो तो हल्की हल्की किनारे से गुड़ाई कर दें और गुड़ाई करने के बाद आप पॉट के साइज़ के हिसाब से उसमें vermicompost या गोबर की खाद आपके पास जो भी हो, बट वो फुली डिकम्पोज होनी चाहिए, उसको डाल सकते हैं किनारे किनारे से। तो जैसे कि आपका आठ से दस इंच का पॉट है तो आप इसमें दो से तीन मुट्ठी vermicompost डाल दें। जैसे कि ये हमारी जैविक खाद होती है, तो अगर ये ज़्यादा ये कम हो जाती है तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप, मैंने देखा है, अगर आप इसमें vermicompost डालेंगे तो इसमें ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। मैं अपने jade plant में हमेशा vermicompost ही डालती हूँ।
और मैंने कभी इसमें गोबर की खाद नहीं डाली है। और लिक्विड फर्टिलाइज़र की बात करें तो मैं सिर्फ डेढ़ से दो महीने में जो किचन वेस्ट निकलता है या फिर कभी ऑनियन पील वगैरह फर्टिलाइज़र, क्योंकि उनमें आयरन की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है, वो भी डाल देती हूँ। तो इस तरीके से सिर्फ आप ये कुछ फर्टिलाइज़र डालेंगे तो आपको एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।